नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको India के सरकारी विधायक पद के बारे में बताने वाला हूँ। My name is Kishan Rao dear you are watching the Inside India Politics channel. India के विधायक पद में तीन भाग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और प्रधानमंत्री। लोकसभा और राज्यसभा दोनों हाई देश के संसद हैं, जहां देश के कई क्षेत्र के लोग चुने गए होते हैं। प्रधानमंत्री देश के अध्यक्ष होता है और उसकी सरकार उनके साथ बानी होती है। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार India के Executive Branch का हिस्सा है। ये लोग देश के नियम और कानून को निभाते हैं और देश के कल्याण के लिए काम करते हैं। उनके पास बहुत सारे पोर्टफोलियोज हैं, जैसे कि विदेश, फाइनेंस, होम अफेयर्स और भी कई पोर्टफोलियोज। इन सभी पोर्टफोलियोज के हेड प्रधानमंत्री के पास होते हैं, जो उनकी सरकार के थ्रू इन पोर्टफोलियोज को चलाते हैं। और हाँ, India के Executive Branch के काम के लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे कि पुलिस, रेवेन्यू, डिफेंस और भी कई डिपार्टमेंट्स। ये सभी डिपार्टमेंट्स प्रधानमंत्री और उनकी सरकार के निर्देश और आदेश के अकॉर्डिंग काम करते हैं। इन डिपार्टमेंट्स के ऑफिसर्स और वर्कर्स देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं और देश के नियम और कानून को पूरा करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के अधिकारण के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जैसे कि आर्मी के अधिकारन, देश के अधिकारन के लिए काम करने वाले बैंक्स और भी कई अधिकार। इन सभी अधिकारन के लिए प्रधानमंत्री और उनकी सरकार हाई रिस्पॉन्सिबल होते हैं और ये लोग इन अधिकारन के काम को इम्प्रूव करते हैं और देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार के काम के लिए बहुत सारे कमिटीज भी होती हैं, जो इनके निर्देश और आदेश के अकॉर्डिंग काम करते हैं। ये कमिटीज देश के नियम और कानून के लिए इम्पोर्टेंट होती हैं और देश के विकास के लिए काम करते हैं। इन कमिटीज में एक्सपर्ट्स और ऑफिशियल्स होता है, जो देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं और देश के नियम और कानून के लिए काम करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के बजट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये लोग देश के बजट के लिए काम करते हैं और देश के विकास के लिए फंड्स एलोकेट करते हैं। इन सभी रिस्पॉन्सिबिलिटीज के लिए प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के नागरिकों के लिए बहुत हाई इंपॉर्टेंट होते हैं और देश के विकास के लिए काम करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार के काम के लिए बहुत सारे पॉलिसीज भी होते हैं, जो देश के विकास और कल्याण के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। ये पॉलिसीज देश के नियम और कानून के अकॉर्डिंग बने हैं और देश के विकास के लिए काम करते हैं। इन पॉलिसीज के अकॉर्डिंग देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे स्कीम्स भी होते हैं, जैसे कि एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स, एजुकेशन स्कीम्स और भी कई स्कीम्स। ये सभी स्कीम्स देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं और देश के विकास के लिए काम करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के विकास के लिए बहुत सारे प्रोजेक्ट्स भी स्टार्ट करते हैं, जैसे कि Infrastructureprojects, टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट्स और भी कई प्रोजेक्ट्स। ये सभी प्रोजेक्ट्स देश के विकास के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं और देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं। और हाँ, India के Executive Branch के काम के लिए बहुत सारे लॉज और रेगुलेशंस भी होते हैं, जो देश के नागरिकों के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। ये लॉज और रेगुलेशंस देश के नियम और कानून के अकॉर्डिंग बने हैं और देश के नागरिकों के लिए काम करते हैं।
इन लॉज और रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे राइट्स और ड्यूटीज भी होते हैं, जैसे कि वोटिंग राइट्स, प्रॉपर्टी राइट्स और भी कई राइट्स। ये सभी राइट्स और ड्यूटीज देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और उनको फॉलो करना इंपॉर्टेंट होता है। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि health care facilities, education facilities और भी कई फैसिलिटीज। ये सभी फैसिलिटीज देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और उनके लिए काम करते हैं। India के Executive Branch के काम के लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट्स भी होते हैं, जो देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। ये डिपार्टमेंट्स देश के नियम और कानून के अकॉर्डिंग बने हैं और देश के नागरिकों के लिए काम करते हैं। इन डिपार्टमेंट्स में ऑफिशियल्स और एक्सपर्ट्स होता है, जो देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं और देश के नियम और कानून के लिए काम करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे स्कीम्स और प्रोग्राम्स भी लॉन्च करते हैं, जैसे कि poverty alleviation programmes, ruraldevelopment programs और भी कई प्रोग्राम्स। ये सभी प्रोग्राम्स देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं और देश के विकास के लिए काम करते हैं। और हाँ, India के Executive Branch के काम के लिए बहुत सारे पॉलिसीज और प्रोग्राम्स के साथ साथ देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि पासपोर्ट सर्विसेज, लीगल सर्विसेज और भी कई सर्विसेज। ये सभी सर्विसेज देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और उनके लिए काम करते हैं। इन सर्विसेज के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से फैसिलिटीज अवेलेबल होते हैं, जिससे देश के नागरिक अपने लिए इंपॉर्टेंट सर्विसेज इजीली ले सकते हैं। और एक बात और, India के Executive Branch के काम के लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट्स भी होते हैं जो देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। इन डिपार्टमेंट्स के ऑफिशियल्स देश के नागरिकों के लिए 24/7 सेवा करते हैं और उनके सवालों के जवाब देने में मदद करते हैं। India के Executive Branch देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे वेलफेयर स्कीम्स भी लॉन्च करते हैं, जैसे कि old age pension scheme, health insurance scheme और भी कई स्कीम्स। ये सभी स्कीम्स देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और उनके लिए काम करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के विकास के लिए बहुत सारे इनिशिएटिव्स भी स्टार्ट करते हैं, जो देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। ये सभी इनिशिएटिव्स देश के नागरिकों के लिए सेवा करते हैं और देश के विकास के लिए काम करते हैं। India के Executive Branch के काम के लिए बहुत सारे लॉज और रेगुलेशंस भी होते हैं, जो देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। इन लॉज और रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग Executive Branch देश के नागरिकों के लिए फेयर और जस्ट डिसीजन लेते हैं। India के Executive Branch के ऑफिशियल्स देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे सर्विसेज भी प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि electricity services, water supply services और भी कई सर्विसेज। ये सभी सर्विसेज देश के नागरिकों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और उनके लिए काम करते हैं। प्रधानमंत्री और उनकी सरकार देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे एजुकेशनल और हेल्थ इनिशिएटिव्स भी स्टार्ट करते हैं, जैसे कि mid day meal scheme, health checkup camps और भी कई इनिशिएटिव्स। India के Executive Branch के ऑफिशियल्स देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे Job Opportunities भी प्रोवाइड करते हैं।
इन Job Opportunities के थ्रू देश के नागरिक अपने लिए अच्छा कमाई कर सकते हैं और अपने फ्यूचर के लिए सिक्योर कर सकते हैं। India के Executive Branch देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे Housing और Infrastructure Development प्रोजेक्ट्स भी स्टार्ट करते हैं, जैसे कि rural housing schemes, urban infrastructure development projects और भी कई प्रोजेक्ट्स। ये सभी प्रोजेक्ट्स देश के नागरिकों के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं और उनके लिए काम करते हैं। Pradhan Mantri और उनकी सरकार देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे Entrepreneurship और Skill Development इनिशिएटिव्स भी स्टार्ट करते हैं, जैसे कि small business loans, skill development programs और भी कई इनिशिएटिव्स। ये सभी इनिशिएटिव्स देश के नागरिकों के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं और उनके लिए काम करते हैं। India के Executive Branch के ऑफिशियल्स देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे Disastermanagement और Relief Programs भी लॉन्च करते हैं। इन Disastermanagement और Relief Programs के थ्रू देश के नागरिकों को अच्छी तरह से मदद मिलती है और उनके प्रॉब्लम्स को दूर किया जा सकता है। India के Executive Branch देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे Environmentprotection और Conservation इनिशिएटिव्स भी स्टार्ट करते हैं, जैसे कि forest conservation programs, air pollution control programs और भी कई इनिशिएटिव्स। Pradhan Mantri और उनकी सरकार देश के नागरिकों के लिए बहुत सारे Agriculture और Ruraldevelopment इनिशिएटिव्स भी स्टार्ट करते हैं, जैसे कि crop insurance schemes, rural electrification projects और भी कई इनिशिएटिव्स। ये सभी इनिशिएटिव्स देश के नागरिकों के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं और उनके लिए काम करते हैं। दोस्तों, ये थी India के Executive Branch के बारे में एक शॉर्ट और इंफॉर्मेटिव video. हमने आपको Executive Branch के क्या काम होते हैं और India के नागरिकों के लिए क्या बेनिफिट्स हैं, इसके बारे में बताया। उम्मीद है आपको ये video पसंद आई होगी और आपको India के Executive Branch के बारे में और ज्यादा जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको और कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और हम आपके सवाल का जवाब देंगे। शुक्रिया दोस्तों, आपका टाइम देकर ये video देखने के लिए। हम आपके लिए आगे भी ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियोस लाते रहेंगे। तो मिलते ही नेक्स्ट एपिसोड पे, तब तक के लिए अलविदा।